नमस्कार दोस्तों स्वागते आपका मेडिशन ड्रिव्यू एंड टीश्विट्व चानल पर आज हम जिरोडॉल पीटी टाबलेट के बारे में पूरी जान कार लेने वाले हैं जिरोडॉल पीटी टाबलेट का मुक्कित उप्योग अर्द और सुजन की समस्चा दूर करने के लिए किया जाता है आई ये इस टाबलेट के बारे में आधिक विस्तार से जनते हैं ये टाबलेट कैसे काम करती है, कहा इस्तेमाल होती है इस टाबलेट के क्या बेनिफिट से, क्या साइड़ी पेक से इस टाबलेट से जुड़े सबी साहलो की जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे तो वीडियो को आखरतक दरू देखे इपका लाबरोटरिट कंपनी की 10 टाबलेट की ये श्टिप आपको 122 रूपए में डॉक्टर के परची पर किसी भी मेडिकल स्टोर्स पे आसा ने सिमल जाएगी बात करते हैं इस टाबलेट में मुझूद कंटेंग के बारे में जरोडल पीटी टाबलेट में एसिकलोफिनयक आईपी 100 mg ट्रेमेडल आइड्रोकलोराड आईपी 37.5 mg और पैरसिटोमल आईपी 325 mg ये ये कंटेंग समाश्ट है इसमें मुझूद एसिकलोफिनयक येह येक नोन स्टेराडल एंटी इंप्लामेटरी ड्रग के क्लास में आता है येह उन केमिकल मेसेंजर को रोकने का काम करता है जो दर्द और सुजन का कारण बनती है और ट्रेमेटल येह येक ओपायर आनल जीशिक है येह दर्द के संकेतों को ब्रेन तक पोचने से रोकता है और दर्द को कम करता है और पैरसिटोमल येह येक आनल जीशिक कहने की दर्द निवारक और अंटी पायरेटी कहने की बुखार कम करने वाली दवा है यह मस्तिस्क में कुछ केमिकल मैसेंजर की रियाय को रोकता है जो दर्द और बुखार का कारण बंद है बात करते हैं यह स्थाबिल के उज्जेस की डॉक्टरी शेकिन के समझे में इस्तमाल करते है इसका उपयोग और स्टियो आर्थराइटिस की समझे दूर करने के लिए किया जाता है समेश् करती है यह टाबलेट लेने से पहले हमें क्या क्या साओधविया लीनी चाइए यदि आपको इस टाबलेट में में जुद कंटेंश आलर्जी है या पिर कोई साइड़ पेक्स मौसस होते है तो इस टाबलेट के इस्तमाल ना करे यदि आपको और मेडिशन ले रहे हो तो उसके बारे में डॉक्टर को दरूर इंपम करे यदि इस टाबलेट के इस्तमाल गरब होती माईला या पिर सनपन करने वाली माईला को करना हो तो गानेकलाजिस की सला दरूर ले उसके बाद इस टाबलेट के इस्तमाल करे यदि आपको लिवर या फिर किरने से जुड़ी कोई भी समश्या हो तो इस टाबलेट के इस्तमा डॉक्टर के इस अला के अनुसर करें यह टाबलेट लेने से पहले या फिर बाद में आलकोल का प्रोयक ना करें और साथ ही यह टाबलेट लेने के बाद ड्राइविंग ना करें बात करते हैं इस टाबलेट के डोस के बारे में आप अपने समश्या और रेज बता कर इस टाबलेट का डोस आप अपने डॉक्टर या फिर फार्मासीस के पूत ले याद रखे दोस्तों हर रोगी और उनका मामला आलग हो सकता है इसलिए रोगी की सिती, रोगी की आयू और आन्यकारणों के आदार पर इस टाबलेट का डोस आलग हो सकता है इसलिए इस टाबलेट के इस्तमाल डॉक्टर के सला के आनुसर करे आडल पेक्ती एक टाबलेट दिन में एक या फिर दो बार खाना खाने के बाद ले सकते हैं तो इस टाबलेट के साथ एक अंटाइसिट दावा भी खाना खाने के बाई ले सकते हैं या फिर अपने डॉक्टर के शला के अनुसार भी इस्टाबल के इस्तमाद कर सकते हैं गोस्टों इडिये आपको इस वीडियो से helpful information मिले हो तो वीडियो को लाइक करें और medicine review और टिप्स रिचलन को सब्सक्राइब करें और साथी बेला कंदबाई ताके आपको आगे आने वाले वीडियो की नोटिप्रिकेशन मिलती रही यह वीडियो जेकनी के लिए धन्यों